हेलो स्टूडेंट्स, यार finally Central University of South Bihar की तरफ से देख सकते हो कट ऑफ रिलीज कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यार ये फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट है, अभी भी और भी कट ऑफ लिस्ट जारी की जाएगी, ऐसा नहीं है कि ये कोई लास्ट कट ऑफ है। तो प्रोग्राम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या सारा सीन है। तो यार five year integrated L L B course की अगर अपन बात करें तो अनरिजर्व कैटेगरी यानी कि जनरल के लिए सात सौ पचास रहा है, ओ बी सी कैटेगरी के लिए छह सौ अड़तालीस, एस सी के लिए चार सौ चौहत्तर, एस सी का एस टी का देख सकते हो दो सौ इकतीस, ई डब्ल्यू एस का छह सौ उनसठ, पी डब्ल्यू डी और just like C W D में बच्चों ने अप्लाई नहीं किया, सीटें खाली पड़ी है। इसी के साथ अगर अपन देखें जनरल कैटेगरी के लिए four year B A B Ed का तो यार एक हज़ार एक मार्क्स पे रही है कट ऑफ इसकी। एंड ओ बी सी कैटेगरी नौ सौ है, एस सी छह सौ, एस टी चार सौ छियासठ, ई डब्ल्यू एस छह सौ नब्बे, आठ सौ नब्बे सॉरी। पी डब्ल्यू डी में किसी बच्चे ने अप्लाई किया उसके चार सौ अट्ठावन पे कट ऑफ रही है। इसके साथ ही बी एस सी बी एड का जो कट ऑफ है फोर ईयर इंटीग्रेटेड का वो ये देख सकते हो आठ सौ पचपन, सात सौ तिरानवे, राइट। तो इस प्रकार से सारा रहा है। अब इन बच्चों को आगे क्या करना है, क्या सारा प्रोसेस है। So the candidate वो secure the cut off score aggregate to normalize score obtained in the specific subject of a particular। तो अबव रेस्पेक्टिव लिंक में आपको जाना है, आपकी जो भी पेमेंट लिंक दी गई है यहाँ पे जो है यार अपने आपको पेमेंट करना है, ठीक है। तो इतना कट ऑफ जिन भी बच्चों का आया है उनके पोर्टल पे उनके लिए जो है आपकी रिसिप्ट जनरेट हो चुकी है। आपको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट वहाँ पे सबमिट करने हैं ऑनलाइन, और आपकी जो भी चालान आपका जो फीस है वो वहाँ पे सबमिट करना है। सीट एक्सेप्टेंस फीस जिसको हम बोलते हैं वो सारे के सारे बच्चे पे करेंगे अपनी वेबसाइट पे जाके। कैसे पे करना है वो देख लो चलो, ठीक है। तो जिन भी बच्चों के इस, इस जो भी ये कट ऑफ दिया गया वो अगर बच्चे ये कट ऑफ क्लियर कर पाते हैं तो आपको यहाँ पे जाना है लॉगिन वाले ऑप्शन पे, ठीक है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है और पासवर्ड डालना है, लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक कर लेते हो आपको फीस सबमिट करने का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको अपने डॉक्यूमेंट भी सबमिट करने हैं, साथ में फीस भी सबमिट करनी है। जिन भी बच्चों को इश्यू आ रहा है या फिर जिन्होंने अभी तक हमारा C U E T guidance plan join नहीं किया है, ऑल इंडिया की जितनी भी सारी की सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, ओनली फॉर चौदह सौ निन्यानवे रुपए के अंदर फुल सी यू ई टी की काउंसलिंग आपको मिल रही है। तो यार सारे बच्चे जरूर से जाके ज्वाइन कर लो, ठीक है। एडमिशन की श्योरिटी आप ले सकते हो, C U E T admission guidance plan India के अंदर सबसे कम प्राइस के अंदर हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो सारे बच्चे जरूर से जाके ले सकते हो अगर आपको रियल में अगर आप सी यू ई टी admission के प्रति सीरियस है तो। गाइस इसी के साथ thank you thank you so much. आपकी जानकारी के लिए बताते हैं यार कि लास्ट जो कट ऑफ है वो कितना जाएगा। काफ़ी सारे बच्चों का तो यही क्वेश्चन रहता है कि भैया लास्ट कट ऑफ कितना जाने वाला है, राइट, क्योंकि अभी जो सीटें जिन बच्चों को मिल चुकी है वो तो क्या सीटें भर गई है, अब क्या वो सीटें छोड़ेंगे थोड़ी, तो क्या एडमिशन आगे चलेगा? तो गाइस एडमिशन अभी आगे चलेगा, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट ये जो कट ऑफ है यहाँ पे जो अनरिजर्व कैटेगरी है सात सौ पचास है, ओ बी सी के लिए छह सौ अड़तालीस है, एस सी के लिए इतना इतना इतना। ओके, तो जो अनरिजर्व है वो आप मान के चलो कि चार सौ तक जिनके भी है ऑलमोस्ट आपको लास्ट तक चांसेस आ सकते हैं। इसी के साथ ओ बी सी वालों को भी ये एटलीस्ट साढ़े तीन सौ के आसपास तक, एस सी कैटेगरी वाले एक सौ पचास के आसपास, एस टी कैटेगरी वाले भी ऑलमोस्ट एक सौ पचास सौ के आसपास, ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे भी एटलीस्ट साढ़े चार सौ के आसपास आपके चांसेस आ सकते हैं यहाँ पे, सीटें अगर बचती है तो। ठीक है, यहाँ पे भी वही सीन रहने वाला है, अनरिजर्व कैटेगरी सात सौ, यहाँ पे छह सौ कुछ, साढ़े पाँच सौ, ओके सॉरी साढ़े चार सौ, यहाँ पे भी साढ़े एस टी के लिए यहाँ पे दो सौ के आसपास जाएगा, ये भी डेढ़ सौ सौ के आसपास, ये भी छह सौ के आसपास रहेगा। ठीक है, पी डब्ल्यू डी में तो नॉर्मल सीटें होती है। तो ये जितना अभी कट ऑफ आ रहा है इसका आप पैंतालीस परसेंट कर लो, यानी कि अभी अगर सौ आ रहा है तो उसका just like forty five marks पे एडमिशन आपके होने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। ये रहता है कट ऑफ प्रोसेस सेंट्रल यूनिवर्सिटियों का, राइट। तो ये जस्ट कट ऑफ रिलीज कर दिया गया है आज। जिन भी बच्चों को अलॉट हुआ है सारे के सारे बच्चे जाके अपनी फीस पे करेंगे, साथ में डॉक्यूमेंट भी सबमिट करेंगे। उसके बाद यार थोड़े दिनों बाद नोटिस आएगा रिगार्डिंग the offline, आपको अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करके रखने हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपका ओ बी सी और आपका जो भी रेसिस्टेंस सर्टिफिकेट है वो अप्रैल के बाद का होना चाहिए। जिन भी बच्चों के पास बाद का नहीं है वो जरूर से जाके जरूर बनवाएं, विद इन this week बनवा ले। आपको ऑफलाइन जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे। अगर ऑफलाइन आपके डॉक्यूमेंट में अगर इश्यू आ जाता है तो आपकी सीट कैंसिल हो जाएगी गाइस, ठीक है। और जिन भी बच्चों ने हमारा प्लान नहीं ज्वाइन किया जरूर से ज्वाइन कर लो। इंडिया के अंदर आपका ऐसा प्लान कहीं नहीं मिलेगा। फुल गाइडेंस, कैसे फॉर्म भरना है, क्या सारा टोटल डिस्कस करेंगे अपन, ठीक है। Thank you.